हाय फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। मैं sumanjaiswal। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी medicine के बारे में जो लगभग मुझे लगता है कि सबको अपने घर में रखनी चाहिए और शायद कई लोग रखते भी होंगे अपने घरों में। ये medicine एक OTC over the counter medicine में से एक medicine है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट medicine है। ये दवा लगभग कई चीज़ों में एक साथ काम करती है, इसलिए इस दवा का रखना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए दोस्तों, मैं बता दूं कि आज हम जो बात करने वाले हैं वो है dolo 650 mg tablet जो मार्केट में आती है। 15 स्ट्रिप का एक टैबलेट होता, सॉरी 15 टैबलेट का एक स्ट्रिप होता है जो लगभग 40 रुपए के आसपास की मिलती है और बहुत ही कामगर दवा होती है। तो ये कैस क्या करती है, किस में इस्तेमाल होता है, साइड इफ़ेक्ट क्या है, क्या सावधानियां रखनी है, तो ये मैं बात करने वाली हूँ। हालांकि dolo तो लगभग सब लोग अपने आप से ही ले लेते हैं और पैंडमिक यानी कि कोविड के दौरान ये दवा एक ऐसी थी जो डॉक्टर ही सजेस्ट करते थे कि हर लोग सभी को लगभग एक dolo खानी ही चाहिए, लेकिन कितनी खानी है, कितने कितने डिफरेंस, कितने टाइम डिफरेंस में खाना है, ये सारी बातें मैं आज आपसे करने वाली हूँ। तो अननेसेसरी कोई भी चीज़ आप ना लें, तो जानकारी रखें ज़्यादा बेहतर। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, आप अंत तक बने रहिएगा। तो dolo 650 mg, तो देखिए इसमें क्या होता है। सबसे पहले तो मैं बता दूं, इसमें paracetamol होता है जिसका सॉल्ट नेम होता है एसिटामिनोफेन। इसको जो बनाती है कंपनी उसका नाम है माइक्रो लैब्स, ठीक है। और ये पेन एनाल्जेसिक क्लास की ड्रग है। ये दर्द को तो कम करती ही करती है, साथ ही साथ फीवर में भी बहुत कारगर दवा है, बहुत जल्द ही असर करती है दोस्तों, ठीक है। तो देखिए मैं अब आपको इसके इस्तेमाल बता देती हूँ कैसे ये क्या किस किस चीज़ों में काम आती है। देखिए किसी प्रकार का सिर दर्द है, माइग्रेन का दर्द है, नसों में कोई दर्द हो रहा है, दांत में दर्द हो रहा है, गले में खराश हो रही है, पेन हो रहा है, या फिर मेंस्ट्रुअल क्रैम्प जिसको पीरियड के दौरान महिलाओं में पेट दर्द, ऐंठने की समस्याएं जो होती हैं, आर्थराइटिस, घुटनों में दर्द, जोड़ों में दर्द हो रहा है, या फिर नॉर्मल सर्दी ज़ुकाम हो गई है, या फिर मांसपेशियों में दर्द या बुखार है, तो ये द-, दवा सोचिए कितनी चीज़ों में एक बार एक कारगर होती है, ठीक है। अब इस दवा ये क्या करती है, जो भी केमिकल मैसेंजर्स हमारे शरीर में बुखार के लिए या दर्द को पैदा करने के लिए ज़िम्मेदार होते हैं उनको कम करके ये दवा काम करती है, ठीक है। तो अब देखिए कि इसका, देखिए मैंने जैसे कि बताया कि पैंडमिक के दौरान ये सजेशन था कि इस दवा को खाया जाए, तो खाना चाहिए। लेकिन देखिए मैं आपको बता देती हूँ कि इस दवा का जो है 24 घंटे में चार डोज से ज़्यादा डोज नहीं लेनी चाहिए, ठीक है। और वो चार डोज जो हो लगभग लगभग चार घंटे का डिफरेंस हर डोज के बीच में होना चाहिए, ठीक है। तो ये dolo अगर कोई पेशेंट आप किसी को दे रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि 24 घंटे में चार से ज़्यादा डोज ना दें और हर डोज में चार घंटे का अंतर होना चाहिए, ठीक। अब देखिए कि अगर पेशेंट को पहले से ही लीवर संबंधित कोई समस्या है या किडनी संबंधित कोई समस्या है तो वो डॉक्टर से संपर्क करके तो ही इस दवा का इस्तेमाल करें, क्योंकि डोज एडजस्टमेंट की ज़रूरत पड़ेगी किडनी और लीवर संबंधित पेशेंट्स में, ठीक है। अब देखिए मैं बात करती हूँ प्रेगनेंसी या ब्रेस्ट फीडिंग में क्या इसको लेना चाहिए। तो देखिए प्रेगनेंसी में जहाँ तक हो सके बिना संपर्क के कोई दवा ना लें। वैसे जनरली ये जो भी pain होता है उसके लिए सबसे पहले dolo प्रिस्क्राइब किया जाता है, लेकिन एनिमल स्टडीज़ में प्रेगनेंसी के दौरान एनिमल स्टडीज़ में ये पाया गया कि ये दवा जो है फीटस को, जो बच्चा गर्भ में बन रहा होता है उसको नुकसान पहुंचा सकती है कुछ स्टडीज़ में। इसलिए प्रेगनेंसी में इस दवा को लेने से पहले डॉक्टर से सलाह लें और ब्रेस्ट फीड के दौरान इस दवा को सेफ माना गया है। ब्रेस्ट फीडिंग में कोई दर्द है, कोई तकलीफ़ है तो इस दवा का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, जो मैंने बताया इन सब में से कोई प्रॉब्लम है तो, ठीक है। अब देखिए कुछ side effects भी हैं, भाई दवा है काम कर रही है तो नुकसान भी तो कुछ होगा इसका थोड़ा बहुत। तो देखिए उसको बताने से पहले एक बार याद दिला दूं, यूट्यूब पे हमारा एक और चैनल है tendirectionsnews के नाम से, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में share कर रही हूँ। प्लीज़ आप हमारे उस चैनल को भी विजिट कीजिएगा और हमारे दूसरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो side effects की बात करूं तो जनरली जो इसके side effects हैं वो रेयर हैं, कोई side effects ही देखने को नहीं मिलता है, लेकिन कभी-कभी किन्हीं किन्हीं पेशेंट्स में जो जो paracetamol या बॉडी इंडिविजुअल बॉडी पे डिपेंड करता है, लेकिन ये रेयरेस्ट ऑफ द रेयर है। क्या हो सकता है, पेट दर्द, उल्टी लग सकती है, उल्टी जैसा लग सकता है। तो ये सारी कुछ तीन side effects हैं जो कभी-कभी देखने को मिलती है लेकिन जनरली नहीं होती है, ठीक है। अब substitute dolo ना मिले तो, ना मिले भाई dolo आपने रख रखा है ना मिला तो, तो बहुत और भी substitute अवेलेबल है मार्केट में। देखिए क्या, रोपोमॉल 650 mg की टैबलेट जिसको रोपोज लाइफ साइंस प्राइवेट लिमिटेड बनाती हैं। फिर वेलसेक 650 mg की जिसको सन फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड बनाती हैं। फिर P U C six fifty M G की टैबलेट्स हैं, ये भी इसको एल्केम लैबोरेटरीज बनाती हैं। फिर पैरावल 650 mg इसको मेड मैनर ऑर्गेनिक्स प्राइवेट लिमिटेड बनाती हैं। फिर calpol 650 mg की इसको Glaxo Smith Kline, Glaxo Smith Kline Calpol का नाम आपने सुना होगा, ठीक है। तो ये दवाइयाँ भी ले सकते हैं, इनमें भी paracetamol होती है और ये as a substitute to Dolo use किया जाता है, ठीक है दोस्तों।
वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, share ज़रूर कीजिएगा। कॉमन इन्फॉर्मेशन है, छोटी जानकारी है, लोगों तक पहुंचनी चाहिए। फिर उसके बाद देखिए इस टैबलेट का इस्तेमाल कैसे करना है। इस टैबलेट का इस्तेमाल जैसे डॉक्टर ने बताया है, या फिर इसको बेहतर है कि जैसे पानी के संग निगला जाता है वैसे ही निगले। आप इसको चबाने की या क्रश करके पाउडर फॉर्म करके तब खाने की कोशिश ना करें। और बेहतर होगा कि इसको खाने के बाद लें इस दवा को, या फिर दूध के संग लें, क्योंकि इससे क्या होगा, जो पेट संबंधित पेट ख़राब हो सकता है, जो मैंने स्टमक पेन एक साइड इफ़ेक्ट इसका बताया, तो खाने के बाद इस दवा का इस्तेमाल करें या दूध के संग लें, तो इससे क्या होगा, जो स्टमक रिलेटेड समस्याएं हो सकती हैं वो नहीं होंगी। ठीक है, तो ये इसका कुछ आपको ध्यान देना होगा इस दवा को लेने से पहले। अब मैं दोस्तों बताऊंगी कि किन दवा के संग इसको नहीं लेना है। कुछ इंटरेक्शंस भी होगा भाई कि अगर इस दवा के संग लेंगे तो जानलेवा हो सकती है, कुछ अलग सा इफेक्ट हो सकता है। तो अब मैं ये बताने वाली हूँ आपको। देखिए अगर वीडियो मेरा अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, और वीडियो से रिलेटेड कोई भी सजेशन हो तो कमेंट सेक्शन मेरा ओपन रहता है, आप सजेशन दीजिए, मैं आपके सजेशन पढ़ती हूँ, लाइक भी करती हूँ और उन पर रिप्लाई भी करती हूँ। आपको मैं वो सजेशंस अगर इंप्लीमेंट करने के लिए होंगे तो ज़रूर इंप्लीमेंट करूँगी। तो देखिए इंटरेक्शंस की मैं अगर बात करूं तो देखिए जैसे निमोस्लाइड हो गया, ऑक्सीफेन ब्यूटाजोन और मेटामिजोल, इन सब के संग इस दवा को ना लिया जाए तो बेहतर, नहीं तो जानलेवा सिद्ध हो सकती है। तो अगर आप ऐसी कोई दवा ले रहे हैं जिसमें ये या तो नीमोस्लाइड ले रहे हैं, ऑक्सीफेन ब्यूटाजोन या मेटामिजोल है, तो देख लीजिए, कॉम्पोजिशन पढ़ लीजिए और dolo का इस्तेमाल ना कीजिए। ठीक है, फिर अब मैं बात करूंगी कि अगर इसको लंबे समय तक, देखिए पहले तो जितना अगर आपको आराम हो जाए या जितने दिन तक डॉक्टर ने बोला है उतने दिन तक ही खाइए, और आराम हो जाए तो दवा बंद कर दीजिए। और जहाँ जितना हो सके आप 24 घंटे में 4 डोज ना लें, आप कम से कम लें। जब आप अच्छे हो जाएं इस दवा का सेवन बंद करें। ठीक। और जहाँ तक अगर इसका लंबे समय तक आप इस्तेमाल करते हैं, किसी को लंबे समय तक इस पे रखा जाए तो क्या हो सकता है, किडनी संबंधित समस्या हो सकती है और साथ ही साथ स्टमक में ब्लीडिंग भी हो सकती है दोस्तों। इसलिए लंबे समय तक आप दवा का सेवन ना करें इस दवा का। वैसे तो ये हैबिट फॉर्मिंग नहीं है, आपको आदत नहीं पड़ेगी, लत नहीं लगेगी, लेकिन कुछ समस्याएं सामने आ सकती हैं, इसलिए ऐसा ना करें। अब देखिए और क्या करना है कि अगर इनडाइजेशन संबंधित समस्या है, अब भाई स्टमक में पेन हो रहा है, आपको लग रहा है खाना नहीं पच रहा है, आप सोचते हैं लाइए एंटासिड पी लें, कोई डाइजेशन के लिए कुछ इनो वगैरह पी लें, तो ऐसा ना कीजिएगा। ठीक है, इस दवा को लेने के कम से कम 2 घंटे तक कोई भी प्रकार का एंटासिड का इस्तेमाल ना करें, इनो, डाइजीन कुछ नहीं, बस शांति से बैठे, पानी पिएं और कुछ भी नहीं। ठीक, फिर अब देखिए इस अल्कोहल, देखिए पहले तो मैं आपको बता दूं कि इस दवा इस दवा का लेने के बाद, इस क्या कोई भी दवा को लेने के बाद अल्कोहल का सेवन आप ना ही करें तो बेहतर है दवा के संग, क्योंकि अगर आप इस दवा को भी ले रहे हैं और साथ ही साथ अल्कोहल का कंजम्पशन भी कर रहे हैं तो स्टमक, पेट संबंधित समस्या बढ़ने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये था मेरा आज का पूरा वीडियो dolo 650 mg के ऊपर। जितनी जानकारी आपको होनी चाहिए मैंने आपको बताई, क्योंकि dolo बहुत ही कॉमन medicine है, हर कोई नाम जानता है, सबकी ज़ुबान पे होता है dolo. तो ये जो है medicine के बारे में मैंने बताया, हो सकता है आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा लाइक कीजिए, कमेंट सेक्शन में कोई सजेशन ड्रॉप कर सकते हैं कमेंट में। अब मैं sumanjaiswal आपसे विदा चाहूँगी। अब अगले वीडियो में मिलेंगे नई समस्या नई दवा के review के संग। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।